वेलकम टू एक्सपर्ट केमर्स ओनली ये वीडियो क्रिकेट 24 के मेन मैन्यो के हवाले से है तो इसमें तमाम डिटील्स शियर करते हैं कि मेन मैन्यो कैसा दिखता है सबसे पहले तो ये पेज आपको दिखेगा यहां पे आपका वरिजन आफ गेम रहेगा जिस तरह अपडेट अब हम आ गए हैं एंटर होकर तो सबसे पहले होम बटन है यहां पे दो बटन है बेसिकली होम बटन एंड क्रिकेट अकैडमी तो होम बटन पे ये सारी चीजे हैं जिसमें सबसे पहले आपको प्ले नौ का मिलता है यहां पे और प्ले नौ आप हर बार करते हो लेकिन यहां प्ले नौ में ज्यादा मैचेस सेव कर लेते हैं यहां पर तो आपको प्ले नौ में एरर आने लगता है तो फिर उसको हल करने का यह तरीका रहेगा के आपने यह सेव मैचेस neo कर देना है फिर आप प्ले नौ कर सकेंगे career mode यहाँ पे और ashes जो test matches है उनको आप यहाँ पे खेल सकते हैं online यहाँ पे आप create कर सकते हैं world championship आप यहाँ पे खेलेंगे जबके नीचे फिर एक list है तमाम tournaments की आप देख सकते हैं 100 BBWL है और Indian T20 League जिसको IPL कहते हैं CPL Caribbean और पाकिस्तान सुपर लीग और ड्रीम 11 सुपर स्मैश भी है मजीद नीचे आ जाएं तो फिर cricket academy की यहाँ पे settings आ जाती है tutorial जाते हैं जहाँ पर ट्रेनिंग करेंगे और tours आ जाते हैं जो आप manage कर सकते हो controls की बात करें तो controls को आप यहाँ पे चेक कर सकते हैं settings, custom difficulties, credits फिर आपके पास आ जाती है आप अगर theme change करना चाहें तो यहाँ पे रह सकती है settings में फिर आपने cricket academy में आना है तो और भी बटन दबाएंगे और यहाँ पे आ player editor, team editor, मुख्तलिफ options हमें दिखते हैं field भी आप अपनी रख सकते हो बना कर और वो field आपकी हमेशा रहेगी जो field आप यहाँ पे set कर लेंगे तो होगा यह कि आप उसको just select करेंगे और आपकी 100% field ready है search community में यहाँ आप player और team download कर सकते हैं top searches show होंगी और यहाँ पे my community this is all about main menu of the cricket 24 see you again in the later tutorials